नमस्ते दोस्तों मैं हूँ दिलिप गंगवार स्वागत है आपको पिछला जो हमारा stml का पार्ट है जिसमें हमने div और span किया था वो जरूर देखें बहुत important concept उसमें समझाया हुआ था इस पार्ट में हम देखते हैं हमें क्या करना है progress bar, meter bar और dialogue तीन चीजे करने हैं सबसे प meter bar देखने में एकदम सेम लगेगी बर strictly कभी भी meter bar को progress के जैसे यूज नहीं करना है और progress को meter के जैसे progress bar में जो completed task होगा यानि जितनी चीज हो गई है वो value में आएगी और maximum होगा यानि जितना होना है वो max में वो value आएगी तो progress की progress करें यह हमारी progress bar है बस हमें क्या देना है इसमें value देनी है देदी हमें 60 और maximum value देदी मैंने इसकी 100 देखें यह हमारा age browser है window 10 का यह हमारी progress बार है मैंने zoom कर रहा है page को यह progress bar है तो आपका जो 100 था उसमें 60% इसमें complete हो रखा है अब आपको यह लगेगा कि हाँ यह तो मैंने value ऐसे भर दी इससे क्या फार्क पड़ता है इस progress से चलेगा तो नहीं तो यह चीज देखिए आपको java script से करनी होगी stml का मैं बार बार बताता हूँ stml is for data presentation only तो यह जो behavior आपका java script functions बनाने होंगे जिसके थुरू आप जो भी download हो रहा है अप लोड हो वेल्यू आगे बढ़ती रहेगी और आपका progress bar बढ़ता रहेगा आपको जैसे कि कैसे java script use करते हैं कैसे हम stml elements जो हमारे stml elements हैं इनको java script में यूज करके value को बढ़ाया गटाया जा सकते तो वह आप java script के tutorial में भी देखेंगे इसमें है कि आपको progress bar को कैसे use करना है इन values को हम हैंडल करेंगे java script के tutorial में उसके बाद जो हमारा next है वो है meter meter में देखिए दो value होती है एक तो range होती है और उसके बाद हमारी क्या होती ह है value होती है three value यानी use हो रही है मतलब meter जिसमें दिखाएगी उस meter में three value show होगी दूसरा आएगा minimum minimum value मैंने बता दी इसकी zero है और maximum value यह range है हमारी माली जे मैंने बोल दिया 10 simple सी बात हो गई कि हम we take three out of ten हमने 10 में से three इस पे show करना चाहते है meter पे meter का देखिए example क्या होता है simple द डिस्क बार होता है हमारी C drive D drive डिस्क का डिस्क बार होता है वो progress नहीं हो रहा है वो सिर्फ एक बार दिखाया हुआ है वहां पे कि हां इतना use हो गया इतना नहीं हुआ है इस तरीके से meter को show कर सकते हैं refresh करेंगे यह दिखिए हमारा meter बस आपको ध्यान रखना है meter हो या progress हो और बहुत सारे ऐसे element जिनमें आपको अगर dynamically behavior apply करना है dynamically यानि runtime website जब run हो रही हो उस वक्स जो भी अगर change से आप चाहते हो दो जावा script के थरूँ apply होंगे next हमारा topic है dialogue दीकि dialogue का क्या है बस browser support की problem है या आप अगर विंडो 10 का हमारा age लिखेंगे तो उस पे support नहीं करता और एक attribute होता open आएगा नहीं इसलिए सब जगे support नहीं करता इसके अंदर हम जो भी हम content लिखना चाहते हैं content में लिख सकते हैं लिजे मैं लिख दिया Hindi pack इसको मैं age पे अगर run कराऊंगा तो देखिए आप यह ऐसे आ रहा है ऐसा नहीं लग रहा कि यह कोई dialogue box है इसी dialogue box को मैं chrome पर run कराऊंगा इससे मैं बंद कर देता हूं मैं इसको chrome पर run कराता हूं open with यह देखिए यहां पर बिल्कुल जैसा dialogue box आना चाहिए वैसे dialogue box आ रहा है करिए जरूर like करिए share करिए subscribe करिए tag करिए जो मन आये वो करिए HTML सीखिए सीशाप सीखिए ठीक है thank you guys मिलते है next part में see you